साहिब। दोस्तों, धार्मिकता के मार्ग में या सत्ता के मार्ग पर चलने में जो अनुभव, छठा अनुभव जो होता है, वह भंवर गुफा से गुजरना होता है। यानी एक तरह की गुफा से साधक गुजरता है। जब सुषुम्ना नाड़ी के द्वारा त्रिकुटी पार होती है, पार कर लेता है साधक ध्यान साधना के द्वारा, अनहद नाद सुन करके तो वह फिर एक भंवर गुफा, यानी एक लंबे संकीर्ण मार्ग से गुजरता है। संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी ने भी इस पर एक व्याख्यान लिखा है। घट घट भीतर रहट चलावे, यानी इस अनहद नाद के बारे में उन्होंने कहा है, घट घट भीतर रहट चलावे। जैसे रहट यानी पहले पानी निकाल, कुएँ से पानी निकालने का एक साधन था रहट, जिसमें बैल लगे होते थे और एक गोल पहिया सा होता है जिस पर डब्बे लगे हुए होते थे पानी के, वो भर करके पानी निकालता था। यानी रहट की तरह गोल घूम रहा है कोई शरीर के अंदर, तो कह रहे घट घट भीतर रहट चलावे, यानी अनहद नाद जब बज रहा है तो तब उससे आगे जो है भंवर गुफा आती है। ईड़ा पिंगला सुखमन नाड़ी जामे चित्त न धरे। संत शिरोमणि रविदास जी महाराज जी कह रहे हैं कि साधक के लिए चेता रहे कि ईड़ा और पिंगला सु, सुखमन नाड़ी, सुषुम्ना नाड़ी में चित्त न लगाए, यहाँ तक ही ठहर कर न रह जाए, इससे आगे चलिए, आपका मार्ग, आपका रास्ता, आपका उद्देश्य इससे आगे है। कुछ साधक यहीं पर ठहर जाते हैं और चमत्कार करने लगते हैं, तो वह अपनी आध्यात्मिक इकट्ठी व मेहनत से की गई इकट्ठी आध्यात्मिक ऊर्जा को खत्म कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं, दूसरे लोगों को परेशान व खुश करके, चमत्कार करके। तो रविदास जी महाराज जी कह रहे, ईड़ा पिंगला सुखमन नाड़ी जामे चित न धरे, सहस्त्रार में ही भंवर गुफा है, भंवर गुंजा करे। यानी सहस्त्रमयी, अब सुषुम्ना नाड़ी जहाँ से चलती आगे खुलती है तो वहाँ पर क्या है, भंवर गुफा है। और आपको अनुभव होगा, जो साधक चल रहे हैं या इससे गुजर चुके हैं तो उन्हें महसूस होता है कि यानी आज से पहले, भंवर गुफा में आने से पहले कुछ अलग तरह की आवाज़ अंदर से आ रही थी, लेकिन जैसे ही भंवर गुफा में व्यक्ति प्रवेश करता है तो उसे जैसे संसारिक गुफा में प्रवेश करने के बाद बाहर की आवाज़ें बंद हो जाती है और एक साई साई की आवाज़ आने लगती है। ठीक उसी तरह जब साधक इस गुफा में प्रवेश करता है तो उसके साथ यह घटना घटित होती है और वह कभी ऐसा डर लगता है कि कहीं खो ना जाए, गिर ना जाए। लेकिन इस गुफा कुछ दिन तक लगातार यह ऐसी आवाज़ें आती है जैसे गुफा में चल रहे हैं।
हो सकता है किसी साधक के साथ दस दिन तक चले, पंद्रह दिन तक चले, एक महीने तक चले, लेकिन कुछ दिन बाद इस गुफा से व्यक्ति बाहर आ जाता है और फिर ईश्वर व परमेश्वर, जिसे करोड़ हिंदू धर्म में करोड़ों से भी ज़्यादा तेज प्रकाश कहा है, सूरज कहा है, कि इस मानव शरीर के अंदर करोड़ों से करोड़ों सूर्य से भी ज़्यादा तेज प्रकाश है। इस्लाम धर्म में इस प्रकाश को नूर कहा है, बौद्ध धर्म में प्रकाश कहा है और संत मत में इसे नृत्य कहते हैं और ईसाई धर्म में भी इसे प्रकाश ही कहते हैं, लाइट कहते हैं। तो इसमें प्रवेश करता है। तो आइए इस छठे लक्षण को, अनुभव को अनुभव करें। सतनाम सत।